गाइज अगर आप यहाँ पे अपने विंडोज़ को अगर आप यहाँ पे अपडेट करते हो और अपडेट करने के दौरान अगर आपके सामने कुछ इस तरह का एरर अगर आपको यहाँ पे शो होता है, जैसे आप यहाँ पे देखो कि ये एरर आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा, अगर आपके सामने कुछ इस तरह का एरर शो होता है और आप यहाँ पे रिट्राई भी कर रहे हो तब भी आपके यहाँ पे अगेन आपका वही एरर आता है, जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे अगेन मेरे यहाँ पे यही एरर आ रहा है और यहाँ पे मेरा जो Windows 10 है वो यहाँ पे अपडेट नहीं हो रहा है। तो आप इस प्रॉब्लम को आप परमानेंटली किस तरह से और कैसे सॉल्व करेंगे, मैं आपको यहाँ पे टू डिफरेंट डिफरेंट मैं आपको यहाँ पे मेथड्स में आपको बताऊंगा। तो आपको इस वीडियो को होल कंप्लीटली वॉच करना है। और गाइज अगर आप मेरे चैनल पे भी नए हो तो सबसे पहले तो आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पे भी क्लिक कर ले, क्योंकि मैं अपने चैनल पे कुछ इसी तरह के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोज़ वगैरह डालता रहता हूँ जो आपको हमेशा काम में ही आने वाला है। तो गाइज आपको सबसे पहले तो करना यह है कि अगर आपके यहाँ पे सेटिंग्स ओपन है, आपका विंडोज़ अपडेट यहाँ पे ओपन है, तो आपको यहाँ पे इसे क्लोज करना है। अब मैं आपको यहाँ पे पहला मेथड बताता हूँ। तो पहला मेथड में आपको करना क्या है कि आपको अपने स्टार्ट मेनू में जाना है और आपको यहाँ पे टाइप करना है सर्विसेज, और आपको यहाँ पे सर्विसेज को आपको यहाँ पे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर की हेल्प से आपको यहाँ पे इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद फिर आपको इसे डाउनवर्ड की ओर स्क्रॉल डाउन करना है। अब आपको यहाँ पे फाइंड आउट करना है, जैसे आप यहाँ पे देखोगे विंडोज़ इवेंट लॉग के नेम से, तो जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे ये आपको शो हो रहा होगा विंडोज़ इवेंट लॉग, तो आपको इसे फाइंड आउट करना है और आपको इसके ऊपर राइट क्लिक करके आपको इसके प्रॉपर्टीज़ में चले जाना है। अब आपको यहाँ पे चेक करना है कि आपका यहाँ पे स्टार्टअप टाइप में यहाँ पे क्या है। जैसे यहाँ पे मेरा मैनुअल सिलेक्टेड है, अगर आपका ये by the way manual selected रहता है या आपका डिसेबल रहता है तो आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक में आपको यहाँ पे सेट कर लेना है। अब आपको यहाँ पे चेक करना है कि आपका यहाँ पे जो सर्विस स्टेटस जो है यहाँ पे क्या है, रनिंग में है कि नहीं। अगर बाय the way आपका यहाँ पे स्टॉप रहता है तो आप यहाँ पे स्टार्ट बटन पे क्लिक कर कर आप यहाँ पे इसे रनिंग में कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मेरा ऑलरेडी रनिंग में ही है तो अब मैं यहाँ पे इसे अप्लाई करता हूँ, देन ओके कर लेता हूँ। अब आपको करना क्या है कि अब आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको विंडोज़ इवेंट कलेक्टर का आपको यहाँ पे ऑप्शन आपको यहाँ पे शो होगा, तो आपको इसके भी प्रॉपर्टीज़ में चले जाना है। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद फिर आपको इसमें भी चेक करना है कि आपका यहाँ पे ऑटोमेटिक सिलेक्टेड है कि नहीं। अगर नहीं रहता है तो आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक में सेट करना है और सर्विस स्टेटस में आपको यहाँ पे चेक कर लेना है कि आपका यहाँ पे रनिंग में है कि नहीं। अगर आपका स्टॉप रहता है तो आपको यहाँ पे इसे स्टार्ट कर लेना है। तो यहाँ पे रनिंग में यहाँ पे मेरा शो होने लगा है। अब आपको इसे अप्लाई कर देना है, देन आपको इसे ओके कर देना है। अब आपको इसे डाउनलोड कर स्क्रॉल डाउन करना है। अब आप यहाँ पे देखो कि यहाँ पे आपको विंडोज़ अपडेट का आपको यहाँ पे ऑप्शन शो होगा, तो आपको इसके भी प्रॉपर्टीज़ में चले जाना है। प्रॉपर्टीज़ में आने जाना आने के बाद फिर आपको यहाँ पे भी इसे ऑटोमेटिक में सेट करना है और यहाँ पे भी सर्विस स्टेटस को आपको यहाँ पर रनिंग कर लेना है। स्टार्ट बटन पे क्लिक कर कर फिर आपको यहाँ पे अप्लाई करना है, देन ओके कर देना है। फिर आपको इसे कट कर लेना है और एक बार आपको यहाँ पे अपने विंडोज़ को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट कर लेने के बाद अब मैं आपको यहाँ पे सेकंड मेथड बताता हूँ कि सेकंड मेथड में आपको करना क्या है। सेकंड मेथड में करना ये है कि आपको अगेन आपको स्टार्ट मेन्यू में जाना है। अब आपको यहाँ पे सी एम डी टाइप करना है, कमांड प्रॉम्प्ट, और आपको यहाँ पे अपने कमांड प्रॉम्प्ट को रन एज एडमिनिस्ट्रेटर की हेल्प से आपको यहाँ पे इसे ओपन कर लेना है। ओपन हो जाने के बाद अब मैं आपको यहाँ पे कुछ कमांड्स दिखाऊंगा, तो आपको उन कमांड्स को आपको यहाँ पे टाइप करना है और मैं इन कमांड्स को मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूँ, तो आप वहाँ से भी जाकर आप इसे डायरेक्टली कॉपी कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ से इसे कॉपी कर लेता हूँ।
तो यहाँ से कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद फिर आपको यहाँ पे इसे पेस्ट कर देना है। पेस्ट कैसे करना है, आपको कमांड प्रॉम्प्ट के ऊपर राइट क्लिक करना है और आपको यहाँ पे इसे आप यहाँ पे डायरेक्टली अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस वी बटन को भी प्रेस करके आप यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो। अब आपको यहाँ पे इंटर प्रेस करना है। फिर आपको यहाँ पे अगेन अब नेक्स्ट कमांड को आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद फिर आपको यहाँ पे इसे पेस्ट कर देना है। देन आपको यहाँ पे इंटर प्रेस करना है। फिर आपको यहाँ पे अगेन आपको इस कमांड को, थर्ड वाले कमांड को आप यहाँ से कॉपी कर लेना है। कंट्रोल प्लस सी बटन को प्रेस करके आपको यहाँ पे कॉपी करना है। अब डायरेक्टली आपको यहाँ पे इसे पेस्ट कर देना है कंट्रोल प्लस वी बटन को प्रेस कर कर। अब जो नेक्स्ट कमांड है, जो लास्ट कमांड है, आपको इसे भी यहाँ से कॉपी कर लेना है। सभी आपके यहाँ पे सक्सेस हो जाएंगे। तो आपको यहाँ पे चेक करना है कि आपके यहाँ पे सक्सेस हो रहे हैं कि नहीं सभी के सभी। अब आपको यहाँ पे पेस्ट करना है और आपको यहाँ पे इंटर प्रेस कर देना है। तो यहाँ पे सारे सक्सेस हो गए हैं। अब आपको यहाँ पे E X I T exit आपको यहाँ पे टाइप करके आपको इसे क्लोज कर लेना है और आपको इसे भी क्लोज कर लेना है। और अब आपको करना क्या है कि आपको अपने स्टार्ट मेनू में जाना है और आपको यहाँ पे अपने विंडोज़ को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। और रीस्टार्ट करने के बाद जो आपका जो विंडोज़ अपडेट से रिलेटेड जो एरर आ रहा है, जो प्रॉब्लम आ रहा है, वो आपका परमानेंटली सॉल्व हो जाएगा और आपका यहाँ जो विंडोज़ है वो अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा।
तो गाइज मैं फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल then and bye bye. और एक बात और, सब्सक्राइब बटन पे दो तीन फैट लगा दीजिएगा जिससे सब्सक्राइब हो जाए और घंटी वंटी गिर जाए।